तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम क्या है, टाइम सीरीज। ओके, आज के इस वीडियो में हम कुछ बेसिक कंसेप्ट देखेंगे, उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा ना उसमें हम एक्सरसाइज 4.1 को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि टाइम सीरीज, इसका मतलब क्या होता है, तो इसको हम डेफिनेशन की हेल्प से समझने की कोशिश करेंगे। क्या दिया गया है इसमें, देखिए, time series is a sequence of observations made on a variable at regular time intervals over a specific period of time. देखो बच्चों, इसको आप एकदम ध्यान से समझना। यहाँ पर क्या बोला गया, over a specific period of time, मतलब एक तो पीरियड रहेगा, एक समझिए दो साल का, तीन साल का, चार साल का, कितने भी साल का हो सकता है, एक specific period and at regular interval, ठीक है। अगर आप किसी भी, अ, कोई भी चीज़ है उसका डेटा कलेक्ट कर रहे हो एक पर्टिकुलर, अ, टाइम पीरियड के लिए, और जो वहाँ पे इंटरवल रहेगा, टाइम इंटरवल, वो भी क्या रहेगा, फिक्स रहेगा, ठीक है। तो ये इसकी स्टडी जब आप कर रहे हो या फिर इसको एनालाइज कर रहे हो, इसको ग्राफ पे प्लॉट कर रहे हो, तो यही क्या है बच्चों, आपका टाइम सीरीज है। एक बार फिर से पढ़ते हैं, हाँ। क्या लिखा है इसमें, देखो, time series is a sequence of observation. Time series क्या होता है, it is a sequence of observations made on a variable at regular time interval. देखो, regular time intervals over a specific period of time, ठीक है। तो ये हो गया टाइम सीरीज। जैसे एग्जाम्पल की हेल्प से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगी, जैसे कि मंथली डेटा आप, अ, किसी चीज़ का कलेक्ट कर रहे हो, या फिर क्वार्टरली, या फिर ईयरली भी हो सकता है, yearly production of, of an industrial product, मतलब इंडस्ट्रियल कोई प्रोडक्ट है जिसके डेटा को आप क्या कर रहे हो, कलेक्ट कर रहे हो, मंथली, क्वार्टरली या फिर ईयरली, ओके। फिर yearly GDP of a country, ये भी एक एग्जांपल है किसका, टाइम सीरीज का। Next monthly sales in a departmental store, तो ये भी टाइम सीरीज का एक एग्जांपल है। And last one weekly prices of vegetables, ठीक है। समझ में आया आप लोगों को कि टाइम सीरीज क्या होता है। अब नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे, uses of time series analysis. Time series analysis मतलब इसका यूजेस क्या है, ये जो टाइम सीरीज है, ओके, टाइम सीरीज, इसका यूज क्या है, हम क्यों पढ़ रहे हैं टाइम सीरीज को, है ना, कुछ ना कुछ इसका यूज तो होना ही चाहिए। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट यूज दिया गया है, it is useful for studying the past behaviour of a variable. मतलब कोई तो एक वेरिएबल है जिसके पास्ट बिहेवियर के बारे में अगर आपको स्टडी करना है ना, तो वहां पे आपको कौन काम आएगा, टाइम सीरीज ही काम आएगा। वो जब हम एक्सरसाइज के क्वेश्चंस करेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। अभी बस जितना बता रही हूँ उतना आप समझ करके रखो, क्योंकि एग्जाम में ऐसे थियरी लिखने के लिए नहीं आएगा, एग्जाम में सम्स दिए रहेंगे, उन्हें आपको सॉल्व करना रहेगा, समझे।
चलो next, it is useful for forecasting future behaviour of a variable. मतलब कोई वेरिएबल है जिसके फ्यूचर बिहेवियर को आपको क्या करना है, स्टडी करना है, मतलब प्रेडिक्ट करना है। जैसे कोई भी एक प्रोडक्ट है तो उसका सेल्स फ्यूचर में बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा, इसके बारे में आपको अगर प्रेडिक्शन करना है तो वहाँ पे कौन काम आता है, time series. Next, it is useful in evaluating the performance. ठीक है, परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करने के लिए भी ये यूजफुल होता है। And it is useful in making comparative study, मतलब अगर आपको कंपेरेटिव स्टडी करना है, दो सेट ऑफ डेटा दिए गए हैं और उनकी अगर आपको स्टडी करनी है, ठीक है, तो वहाँ पे भी टाइम सीरीज क्या होता है, यूजफुल होता है। समझ गए? तो ये हो गया uses of time series analysis. Next हम किसकी बात करेंगे, component of time series. Okay, तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आता है कि कंपोनेंट मतलब क्या होता है, है ना। कंपोनेंट मतलब क्या होता है? टाइम सीरीज के चार कंपोनेंट होते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा है, लेकिन ये कंपोनेंट मीन्स क्या? तो देखिए यहाँ पर एक डेटा मैंने, अ, ऐसे ही रैंडमली कुछ भी लिया है, ठीक है, बस आपको समझाने के लिए। यह यहाँ पे ना ईयर्स लिखे गए हैं और यहाँ पर यूनिट्स है, ठीक है, कोई भी एक प्रोडक्ट है, अ, जिसके यूनिट्स दिए गए हैं और मैंने यहाँ पर ये ग्राफ बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हो, समझिए कोई तो एक प्रोडक्ट है जिसका, अ, सेल्स यहाँ पे बताया जा रहा है। तो देखो 2011 से 2012 में ये जो, अ, सेल्स है ना वो क्या हो रहा है बच्चों, देखो बढ़ रहा है। यहाँ से देखो यहाँ पे था 2011 में, 2012 में ये बढ़ा, ठीक है। फिर 2012 से 13 में देखो ये ज़्यादा नहीं बढ़ा है, थोड़ा सा ही बढ़ा है, दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा ही बढ़ा है। देखो यहाँ से, यहाँ से देखो 2011 से 12 में ना ये बहुत ज़्यादा बढ़ा, लेकिन 12 से 13 में ये थोड़ा सा कम बढ़ा, राइट। फिर यहाँ पे, अ, थोड़ा सा उठाए, फिर यहाँ पे थोड़ा सा उठाए, समझ में आ रहा है आप लोगों को? तो ये क्या हो रहा है, इसमें फ्लक्चुएशन हो रहा है, राइट। ये जो डेटा है इसमें क्या हो रहा है, फ्लक्चुएशन है ना, ये फ्लक्चुएट हो रहा है, मतलब, अ, वेरिएशन हो रहा है इसमें, राइट। तो ये जो वेरिएशन हो रहा है ना, इसी को आप क्या बोल सकते हो, component of time series. Okay, simple words में इसको समझ करके रखो, ये जो वेरिएशन हो रहा है, ये जो फ्लक्चुएशन हो रहा है, इसी को आप बोल दो कंपोनेंट ऑफ टाइम सीरीज। समझ में आया? अब फर्स्ट कंपोनेंट यहाँ पर क्या है, सेक्युलर ट्रेंड। ओके, इसको आप लॉन्ग टर्म भी बोल सकते हो। देखो यहाँ पे लिखा है ना, secular trend is the long term pattern of a time series. Secular trend क्या होता है, टाइम सीरीज का लॉन्ग, अ, कहाँ गया, लॉन्ग टर्म पैटर्न होता है, ठीक है। सेक्युलर ट्रेंड क्या होता है, तो टाइम सीरीज का लॉन्ग टर्म पैटर्न होता है। जैसे मैं आप लोग को ग्राफ की हेल्प से बताना चाहूंगी, यहाँ पे ना जो पीरियड रहता है ना वो छोटा पीरियड नहीं रहता बल्कि लॉन्ग टर्म, ठीक है। इसमें क्या होता है ना, जो आपका डेटा होता है ना वो कुछ इस तरीके से होता है, मतलब ये अपवर्ड हो सकता है। जैसे यहाँ पे देखो ये ऐसे करके देखो कैसे ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इसको आप बोल सकते हो अपवर्ड ट्रेंड। फिर यहाँ पर देखो ये कैसे नीचे की तरफ आ रहा है, तो ये क्या हो गया, डाउनवर्ड ट्रेंड। समझ में आया? तो ये क्या है आपका सेक्युलर ट्रेंड। फिलहाल के लिए इसमें आप क्या याद करके रखो कि सेक्युलर ट्रेंड जो होता है ना ये लॉन्ग टर्म पैटर्न है टाइम सीरीज का। बस इतना ही ध्यान में रखो, क्योंकि एग्जाम में आपसे थियरी नहीं पूछेगा, एग्जाम में आपको क्वेश्चन दिए रहेंगे, उन्हें आपको सॉल्व करने आना चाहिए। तो वो आप कब सीखोगे? नेक्स्ट वीडियो में, जब मैं एक्सरसाइज 4.1 पढ़ाऊंगी ना तब, ठीक है। तो सेक्युलर ट्रेंड आपने समझ लिया, ये लॉन्ग टर्म पैटर्न होता है टाइम सीरीज का। इसमें डाउनवर्ड ट्रेंड हो सकता है, अपवर्ड ट्रेंड हो सकता है, या फिर कांस्टेंट भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि बस, अ, अपवर्ड ही होगा या फिर डाउनवर्ड भी होगा, इसमें कांस्टेंट भी हो सकता है। जैसे कुछ भी चेंज नहीं हुआ, जैसा पहले था वैसा अभी भी है। ओके, समझे? फिर नेक्स्ट सीजनल वेरिएशन। अब सीजनल वेरिएशन क्या होता है, तो देखो नाम से याद रखने की आप कोशिश कर सकते हो। देखो वो वेरिएशन जो कुछ कुछ सीजन में ही होता है। जैसे एक बेस्ट एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं तो अम्ब्रेला का, किसका? अम्ब्रेला का, ठीक है। जैसे बारिश के दिनों में क्या होता है, रेनी सीजन में क्या होता है, जो अम्ब्रेला होता है ना इसका सेल्स बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। वैसे समर में भी लोग खरीदते हैं धूप से बचने के लिए, है ना, लेकिन फिर भी रेनी सीजन में इसका कुछ ज़्यादा ही ट्रेंड होता है, राइट। ये किसकी वजह से हुआ? सीजन की वजह से, जब रेनी सीजन आया तब। ओके, तो इसको हम क्या कहते हैं बच्चों? सीजनल वेरिएशन कहते हैं। जब ऐसा वेरिएशन होता है जो बस एक पर्टिकुलर सीजन में ही होता है, जैसे दिवाली में पटाखे की बिक्री बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, होली में रंगों की बिक्री बढ़ जाती है, है ना। तो ये सभी, अ, ये जो सभी वेरिएशन है, अ, ये किस में आएंगे? सीजनल वेरिएशन में आएंगे। एंड यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखो, usually occurs less than a year. और ये, अ, कब होता है? लेस देन अ ईयर, मतलब एक साल से कम में ही। जैसे, अ, रेनी सीजन कितने महीनों का होता है? 4 महीने का होता है, राइट। तो समझिए कि यहाँ से यहाँ तक 4 महीना है, तो यहाँ पर देखो पहले ये ग्राफ ऐसा था, लेकिन इन 4 महीने में इसका ग्राफ इस तरह से ऊपर चला गया, मतलब इसका जो सेल्स है वो क्या हुआ, बढ़ा, ठीक है। फिर अगले 4 महीने में, अभी इसको मिटा देती हूँ मैं, रुको अच्छे से थोड़ा बनाती हूँ। फिर अगला, फिर उसके बाद जब नेक्स्ट वाला रेनी सीजन आएगा ना, तो फिर जाके ये 4 महीनों तक क्या होगा, बढ़ेगा। समझिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक 4 महीने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो आप सेल्स बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है? ये सीजन की वजह से, रेनी सीजन आया इसलिए अम्ब्रेला की जो बिक्री है वो बढ़ गई, समझे। तो सीजनल वेरिएशन मतलब क्या, वो वेरिएशन जो किसी एक स्पेसिफिक एक पर्टिकुलर सीजन की वजह से होता है वो हो गया सीजनल वेरिएशन। ओके, नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे? साइक्लिकल वेरिएशन की। इसको हम बिजनेस वेरिएशन भी बोलते हैं। अभी इन दोनों में आप कंफ्यूज मत होना, ओके, इन दोनों में आप कंफ्यूज मत होना। इसमें क्या बोला गया है? लेस देन अ ईयर, और इसमें क्या बोला जाएगा? Changes occur on a period of more than a year, ठीक है। तो इससे आप याद करके रख सकते हो, क्योंकि ये जो साइक्लिकल वेरिएशन है ना, ये एक साल में ही नहीं होता। कोई भी बिजनेस हो उसका पहले तो क्या होता है? रिकवरी, फिर ये क्या होता है? प्रॉस्पेरिटी, ठीक है। आर फॉर रिकवरी, प्रॉस्पेरिटी मतलब वो एकदम ऊपर पहुंच गया। फिर उसके बाद धीरे धीरे क्या होता है उसका? रिसेशन, मतलब कम होता है। फिर लास्ट में डिप्रेशन, ठीक है। तो ये होता है किसी भी बिजनेस का इस तरह से ना साइकिल होता है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे, अ, इससे याद करके रख सकते हो, रिकवरी, प्रॉस्पेरिटी, रिसेशन और डिप्रेशन, ओके। तो इन दोनों में आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे क्या लिखा है? लेस देन अ ईयर, और यहाँ पे क्या लिखा है? मोर देन अ ईयर, मतलब ये एक साल से ज़्यादा का ही होगा ना। अरे नॉर्मल सी बात है, कोई भी बिजनेस है, ठीक है, तो उसमें ये चार स्टेज होते हैं, रिकवरी, प्रॉस्पेरिटी, रिसेशन और डिप्रेशन, राइट। तो ये तो मोर देन अ ईयर ही होगा ना, तो इसको याद रखना, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि दोनों ग्राफ आपको एक जैसे ही दिखाई दे रहे होंगे। अब नेक्स्ट वन देखिएगा यहाँ पे इरेगुलर वेरिएशन, तो इसको भी आप नाम से ही याद करके रख सकते हो। इरेगुलर मतलब क्या? जो रेगुलर ना हो, ठीक है, हम बोल नहीं सकते कि ऐसा फ्यूचर में होगा ही, ठीक है। ये ना इसमें चेंजेस अचानक से होते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है ना, चेंजेस अकर वेरी रैपिडली, बहुत ही तेजी से इसमें चेंजेस होते हैं। It can not be predicted, आप इसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल वॉर, या फिर कोई डिजास्टर आ गया, कोई नेचुरल, अ, कैलेमिटी आ गई, ठीक है, तो हमको पता होता है कि अभी नेचुरल डिजास्टर आने वाला है, नहीं पता है ना, नहीं पता होता ना। जैसे अभी ये जो कोरोना आया, क्या हमको पहले से पता था कि कोरोना आने वाला है? नहीं पता था, समझ रहे हो आप लोग। तो इरेगुलर वेरिएशन मतलब क्या होता है? अ, वो वेरिएशन जो रेगुलर नहीं होता। आप इस तरह से याद करके रखो, नाम से याद रखने की कोशिश करो। इरेगुलर मतलब क्या? जो रेगुलर नहीं होता है। साइक्लिकल मतलब क्या? एक साइकिल जैसा होता है, बिजनेस साइकिल। फिर सीजनल मतलब क्या? अ, वो वेरिएशन जो बस, अ, सीजन, एक पर्टिकुलर सीजन की वजह से होता है। और सेक्युलर मतलब तो मैंने आपको बताया ही था, ठीक है। तो ये कितने कंपोनेंट हो गए? चार कंपोनेंट हो गए जो मैंने आपको बताया, ठीक है। बस अभी आपको समझना है, इसको लर्न करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपको, अ, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन तो पता ही होना चाहिए ना। अरे वो चैप्टर पढ़ने जा रहे हो तो आपको इसका बेसिक तो पता ही होना चाहिए कि टाइम सीरीज होता क्या है, कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, इसके यूजेस क्या है, ठीक है। तो बस आपको समझना है और कुछ नहीं करना। तो अगर आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद हम थोड़ा सा और, अ, कुछ और बेसिक कंसेप्ट्स हैं उनको देख लेते हैं।
अब नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है? मेजरमेंट ऑफ ट्रेंड्स। देखो ट्रेंड्स को मेजर करने के लिए तीन मेथड्स यहाँ पर हैं जिसकी स्टडी हम लोग इस चैप्टर के अंदर करने वाले हैं। कौन-कौन से? ग्राफिकल मेथड, जिसको फ्री हैंड कर्व भी कहा जाता है। अब इसमें होता क्या है ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगे, ठीक है। अभी के लिए बस आप नाम याद करके रखो कि इस चैप्टर के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है, कौन-कौन से मेथड आप सीखने वाले हो। तो एक तो graphical method, second method of moving average and last मतलब third one least square method. Okay, तो इस लेसन के अंदर हम ये तीन मेथड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। अब मैं आपको मॉडल के बारे में बता देती हूँ। तो दो मॉडल होते हैं, एक तो मल्टीप्लिकेटिव एंड दूसरा क्या, एडिटिव, ठीक है। मल्टीप्लिकेटिव मतलब मल्टीप्लाई, एडिटिव मतलब एडिटिव मतलब क्या, एडिशन, ओके, प्लस करना है। तो देखो यहाँ पर क्या लिखा है, एक्स टी। अभी इसका मतलब क्या हुआ ना, आ, कोई एक वेरिएबल है जिसका वैल्यू हम फाइंड कर रहे हैं और यहाँ पे टी मीन्स व्हाट, टाइम, ठीक है। तो X T is equal to T T. अभी ये टी टी क्या है, तो ये हो गया आपका सेक्युलर ट्रेंड, ओके। ये क्या है, सीजनल ट्रेंड, और ये सी मतलब क्या, साइक्लिकल, और आई मतलब क्या, इरेगुलर, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेटिव मॉडल में हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं इनका, और एडिटिव में क्या करते हैं, इन सभी को ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो बस आपको इतना ही ध्यान में रखना है, इसको और इसको, और जो पीछे बताया था मैंने वो बस समझना है, लर्न नहीं करना, ओनली आपको कंसेप्ट समझना है, ठीक है। तो बस इतने ही बेसिक कंसेप्ट है जो मैंने आप लोग को बताए। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम एक्सरसाइज 4.1 को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सब लोग तैयार रहिएगा एक्सरसाइज 4.1 के लिए, ओके। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।